Hello everyone, welcome to MPPSC study channel. आज के इस वीडियो में हम देखेंगे भारत के राष्ट्रपति। बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है। द्रौपदी मुर्मू ने भारत के राष्ट्रपति का चुनाव जीत लिया है और ये भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति बन गई हैं। तो फ्रेंड्स, ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला है, भारत की पहली आदिवासी राष्ट्रपति कौन बनी? इसका सही आंसर है बी द्रौपदी मुर्मू। भारत की पहली आदिवासी राष्ट्रपति कौन बन गई हैं? द्रौपदी मुर्मू। नेक्स्ट है, द्रौपदी मुर्मू भारत की कौन से नंबर की राष्ट्रपति बनी है? इसका राइट आंसर है सी पंद्रहवीं। द्रौपदी मुर्मू भारत की पंद्रहवीं नंबर की राष्ट्रपति बन गई हैं। नेक्स्ट है, 2015 में द्रौपदी मुर्मू किस राज्य की पहली महिला राज्यपाल बनी? इसका राइट आंसर है डी झारखंड। द्रौपदी मुर्मू 2015 में झारखंड राज्य की पहली महिला राज्यपाल बनी। नेक्स्ट है, द्रौपदी मुर्मू का जन्म कब हुआ था? इसका राइट आंसर है सी 20 जून उन्नीस सौ अंठावन। 20 जून उन्नीस सौ अंठावन को द्रौपदी मुर्मू का जन्म हुआ था। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, द्रौपदी मुर्मू का जन्म कहाँ हुआ था? इसका राइट आंसर है बी मयूरभंज उड़ीसा। द्रौपदी मुर्मू का जन्म मयूरभंज उड़ीसा में हुआ था। नेक्स्ट है, द्रौपदी मुर्मू किस जनजाति से संबंध रखती हैं? इसका राइट आंसर है बी संथाल जनजाति। द्रौपदी मुर्मू संथाल जनजाति से संबंध रखती हैं। नेक्स्ट है, द्रौपदी मुर्मू का संबंध किस पार्टी से है? इसका राइट आंसर है ए भारतीय जनता पार्टी। द्रौपदी मुर्मू का संबंध भारतीय जनता पार्टी से है। नेक्स्ट है, प्रतिभा पाटिल के बाद भारत की दूसरी महिला राष्ट्रपति कौन बनी? इसका राइट आंसर है सी द्रौपदी मुर्मू। प्रतिभा पाटिल के बाद भारत की दूसरी महिला राष्ट्रपति कौन बन गई है? द्रौपदी मुर्मू। नेक्स्ट है, द्रौपदी मुर्मू को किस विधानसभा द्वारा 2007 में सर्वश्रेष्ठ विधायक के लिए नीलकंठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया? इसका राइट आंसर है बी उड़ीसा।
भारतीय संविधान में राष्ट्रपति पर महाभियोग का प्रावधान किस देश से लिया गया है? इसका राइट आंसर है सी, अमेरिका। नेक्स्ट है, किस अनुच्छेद में कहा गया है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी? इसका राइट आंसर है ए, आर्टिकल 75। अनुच्छेद 75 में कहा गया है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति के कार्य एवं शक्ति का प्रावधान है? इसका राइट आंसर है बी, अनुच्छेद तिरपन। अनुच्छेद तिरपन में भारतीय संविधान के राष्ट्रपति के कार्य एवं शक्ति का प्रावधान दिया गया है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति के निर्वाचन के बारे में बताया गया है? इसका राइट आंसर है डी, अनुच्छेद चौवन। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति के शपथ के बारे में बताया गया है? इसका राइट आंसर है ए, अनुच्छेद साठ। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? इसका राइट आंसर है बी, मुख्य न्यायाधीश। राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? मुख्य न्यायाधीश। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति पद की योग्यता क्या होती है? इसका राइट आंसर है ई, उपयुक्त सभी। राष्ट्रपति पद की योग्यता क्या होती है? वह वह भारत का नागरिक हो, पैंतीस वर्ष की आयु पूरा कर चुका हो, लोकसभा का सदस्य बनने योग्य हो और किसी लाभ के पद पर ना हो। ये सारी क्या है? राष्ट्रपति पद की योग्यता है। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? इसका राइट आंसर है पाँच वर्ष। बी, इसका राइट आंसर क्या है? बी, राष्ट्रपति का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। नेक्स्ट है, किसी भी राज्य के ऊपर राष्ट्रपति शासन लगाने की शक्ति किसके पास होती है? इसका राइट आंसर है बी, राष्ट्रपति। नेक्स्ट है, संसद की लोकसभा और राज्यसभा के अलावा तीसरा अंग कौन सा है? सॉरी, यहाँ पर अंग लिखा है। संसद की लोकसभा और राज्यसभा के अलावा तीसरा अंग कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है डी, राष्ट्रपति। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के अनुसार कोई व्यक्ति कितनी बार राष्ट्रपति बन सकता है? इसका राइट आंसर है डी, कितनी भी बार। भारतीय संविधान के अनुसार कोई भी व्यक्ति कितनी भी बार राष्ट्रपति बन सकता है। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? इसका राइट आंसर है सी 35 वर्ष। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? 35 वर्ष। राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे दे सकता है? इसका राइट आंसर है ए उपराष्ट्रपति। राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को दे सकता है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? इसका राइट आंसर है सी राष्ट्रपति। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर एग्जाम में देखने को मिलता है कि संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है, तो इसका राइट आंसर क्या है? राष्ट्रपति। देश के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? इसका राइट आंसर है डी राष्ट्रपति। देश के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। नेक्स्ट है, किसके हस्ताक्षर के बिना कोई कानून नहीं बन सकता है? इसका राइट आंसर है सी राष्ट्रपति। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति पद की योग्यताओं का उल्लेख बताया गया है? इसका राइट आंसर है डी अनुच्छेद अंठावन। नेक्स्ट है, लोकसभा के प्रथम सत्र को कौन संबोधित करता है? इसका राइट आंसर है सी राष्ट्रपति। लोकसभा के प्रथम सत्र को राष्ट्रपति संबोधित करते हैं। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति का रिक्त पद कितने दिनों के अंदर भरना होता है? इसका राइट आंसर है बी छह माह। किसके वेतन पर आयकर नहीं लगता है? इसका राइट आंसर है सी राष्ट्रपति। नेक्स्ट है, उपराष्ट्रपति जब राष्ट्रपति के स्थान पर कार्य करता है तब उसे किसका वेतन प्राप्त होगा? इसका राइट आंसर है सी राष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति जब राष्ट्रपति के स्थान पर कार्य करते हैं तो उनका वेतन किसके वेतन के प्राप्त होगा? राष्ट्रपति का। क्षमादान अथवा मृत्युदंड पाए अपराधी की सजा पर फैसले लेने का अधिकार किसके पास होता है? इसका राइट आंसर है सी राष्ट्रपति। नेक्स्ट है, देश की सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? इसका राइट आंसर है बी राष्ट्रपति। देश की सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? राष्ट्रपति। नेक्स्ट है, मौलिक अधिकार को कौन निलंबित कर सकता है? इसका राइट आंसर है बी, राष्ट्रपति। भारतीय राष्ट्रपति को किस परिस्थिति में अपने पद से त्यागपत्र देना पड़ता है? इसका राइट आंसर है बी, महाभियोग लगने पर। राष्ट्रपति को किस परिस्थिति में अपने पद से त्यागपत्र देना पड़ता है? महाभियोग लगने पर। नेक्स्ट है, भारत में कौन लगातार दो बार राष्ट्रपति बने थे? इसका राइट आंसर है बी, राजेंद्र प्रसाद। भारत में लगातार दो बार राष्ट्रपति कौन बने थे? राजेंद्र प्रसाद। नेक्स्ट है, भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है? इसका राइट आंसर है सी, राष्ट्रपति। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति का निर्वाचन मंडल को किस देश के संविधान से लिया गया है? इसका राइट आंसर है बी, आयरलैंड। राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल को आयरलैंड के, आयरलैंड देश के संविधान से लिया गया है। राष्ट्रपति का निर्वाचन किस विधि द्वारा होता है? इसका राइट आंसर है सी, अप्रत्यक्ष निर्वाचन विधि द्वारा राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति के शपथ के दौरान अगर मुख्य न्यायाधीश ना हो तब राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाएगा? इसका राइट आंसर है ए, सुप्रीम कोर्ट का वरिष्ठ नागरिक। राष्ट्रपति की शपथ के दौरान अगर मुख्य न्यायाधीश नहीं होते हैं तो राष्ट्रपति को शपथ सुप्रीम कोर्ट का वरिष्ठ नागरिक दिलाते हैं। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति के निर्वाचन में कौन भाग लेते हैं? इसका राइट आंसर है सी, उपयुक्त दोनों। राष्ट्रपति के निर्वाचन में संसद के दोनों सदनों के सदस्य और राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। भारत के चर्चित राष्ट्रपति के बारे में बात कर लेते हैं, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट है प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। ये भारत की बारहवीं नंबर की राष्ट्रपति बनी। देश की पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनी? प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। 2007 से 2012 तक इनका कार्यकाल रहा। और ये राजस्थान की गवर्नर कब रही हैं? 2004 से 2007 तक। दूसरा है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। ये ग्यारहवें नंबर के राष्ट्रपति बने। भारत के राष्ट्रपति ये 2002 से 2007 तक इनका कार्यकाल रहा। मिसाइल मैन ऑफ इंडिया के नाम से भी इन्हें जाना जाता है। नेक्स्ट है, भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे? राजेंद्र प्रसाद भारत के पहले राष्ट्रपति थे और ये बिहार से संबंध रखते हैं। नेक्स्ट है, भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर जाकिर हुसैन। भारत के पहले दलित राष्ट्रपति कौन थे? के आर नारायणन। नेक्स्ट है, भारत के पहले सिख राष्ट्रपति कौन थे? ज्ञानी जैल सिंह। भारत के कौन निर्विरोध राष्ट्रपति चुने गए थे? इसका राइट आंसर है नीलम संजीव रेड्डी। अपने कार्यकाल के दौरान किस राष्ट्रपति की मृत्यु हो गई थी? डॉक्टर जाकिर हुसैन और फखरुद्दीन अली अहमद। ओके फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही।